हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस YouTube channel all about life में। आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से गुजारिश है कि अगर आप मेरे नए व्यूवर हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बाथिंग सोप का रिव्यू जो है Godrej number one coconut neem natural oil soap. ये टच है नेचर का, जिसमें है goodness of coconut oil, neem combined with natural oil, जो कि प्रोडक्ट क्लेम करता है कि ये हमारे स्किन को सिल्की एंड स्मूथ बना देगा। अगर आप तीन साबुन इसका एक साथ परचेस करते हैं तो उस पर आपको एक फ्री मिलता है और इन दिनों की प्राइस है सिक्सटी एट रुपीज़ और सिक्सटी एट रुपीज़ में मिला है हमें फोर हंड्रेड ग्राम। इसकी एक और ख़ास बात यह है कि ये आपको एक छोटे से ट्रायल पैक में मिल जाएगा जिसका प्राइस है टेन रुपीज़। अब हम जान लेते हैं इसके बारे में और डिटेल में। तो दोस्तों, इसका जो फ्रेगरेंस है बहुत ही फ्रेश है, इम्प्रेसिव है। ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा और गोदरेज नंबर वन में आपको वेरिएंट्स भी मिल जाएंगे। पैकेजिंग इसका काम चलाऊ है एंड ये एक ग्रेड वन साबुन है जिसका टी एफ एम यानी कि टोटल फैटी मटेरियल है सेवेंटी सिक्स परसेंट। इसको बनाया गया है हंड्रेड परसेंट वेजिटेबल ऑयल से, यानी कि ये एक वेजिटेरियन प्रोडक्ट है। कुल मिलाकर दोस्तों, सोप की जो डिज़ाइन है अच्छी है, बहुत ही ईजिली आप इसको हैंडल कर सकते हैं अपने हाथों में। अब हम देख लेते हैं इंग्रेडिएंट में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो इसमें है sodium palmate, sodium palm kernelate, water, perfume, tulsi extract, coconut oil and इसमें नीम एक्सट्रैक्ट का भी इस्तेमाल किया गया है। इसका जो सेल्फ लाइफ है वो है ट्वेंटी फोर मंथ्स। ओवरऑल दोस्तों, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, खिंची खिंची सी है, रफ है, तो आप इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें। अगर आपकी स्किन ऑयली है या फिर कॉम्बिनेशन है तो डेफिनेटली आप इसको ट्राई कर सकते हैं। मैं आपको यही एडवाइस करूंगी कि आप अपने चेहरे पर किसी भी फेस वॉश का इस्तेमाल करें, सोप को अवॉइड करें, क्योंकि साबुन का इस्तेमाल हमें सिर्फ अपने शरीर पर करना चाहिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा, ऑनेस्ट लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Take care, be healthy, bye bye.